आप सभी का स्वागत है। आज हम इस वीडियो में sorbitrate tablet के बारे में बात करेंगे, देखेंगे इसके uses, side effect, important precautions and proper dose with proper guideline के साथ। फर्स्ट हम इसके यूजेस से स्टार्ट करते हैं। sorbitrate tablet नाइट्रोग्लिसरीन के नाम से भी जानी जाती है। ये नाइट्रेट वैसोडाइलेटर की क्लास से बिलोंग करती है। इसका सबसे ज़्यादा यूज एंजाइना में किया जाता है। एंजाइना एक तरह की हार्ट की डिजीज होती है जिसमें हार्ट की मसल्स को कम ऑक्सीजन मिलता है, जिससे दर्द और डिस्कम्फर्ट होता है। sorbitrate tablet हार्ट की ब्लड वेसल्स को डायलेट करने में मदद करती है, जिससे ब्लड फ्लो इंप्रूव हो जाता है और दर्द कम हो जाता है। अब हम इसकी डोज देख लेते हैं। इसकी डोज डॉक्टर की सलाह के अकॉर्डिंग ही लेनी चाहिए। नॉर्मली सबलिंगुअल फॉर्म में ये अवेलेबल होती है, मतलब आपको इस tablet को स्वेल नहीं करना होता, ओनली टंग के नीचे रखना होता है। स्टार्टिंग में यूजुअली 5 टू 10 mg की tablet लेनी होती है और अगर ज़रूरत हो तो आपका डॉक्टर डोज बढ़ा भी सकता है, लेकिन खुद से डोज कभी भी नहीं बढ़ानी चाहिए। नेक्स्ट हम इसके प्रिकॉशंस देख लेते हैं। फर्स्ट तो इसे अपने डॉक्टर की सलाह के अकॉर्डिंग ही लेना चाहिए। सेकंड, ये दवा चेस्ट पेन में दी जाती है। इसका मतलब ये नहीं है कि आप इसे किसी भी चेस्ट पेन वाले पर्सन को दे सकते हैं। चेस्ट पेन में बीपी लो और हाई दोनों हो सकता है। अगर आपने लो बीपी में किसी को ये tablet दे दिया तो उसकी जान भी जा सकती है। लास्ट हम इसके साइड इफेक्ट देख लेते हैं। इसके कुछ साइड इफेक्ट देखने को मिल सकते हैं, जैसे हेडेक, डिजीनेस, नोजिया और लो बीपी। अगर आपको इनमें से कोई भी साइड इफेक्ट देखने को मिले या महसूस हो तो तुरंत अपने डॉक्टर से संपर्क करें। वीडियो से रिलेटेड अगर आपका कोई भी QUESTION है सो प्लीज़ कमेंट करें।